Hi everyone, welcome back to my channel. Winter में जो Succulent डॉर्मेंट अवस्था में थी उनमें अब ग्रोथ शुरू होगी और Summer डॉर्मेंट Succulent की ग्रोथ जो है वो अब धीमी होती जाएगी। तो विंटर और Summer के बीच में आती है Spring, और Spring में हमें कुछ काम करनी है अपने Succulent पर जिससे आगे इनकी ग्रोथ अच्छे से हो पाए। तो आज मैं आप लोगों से शेयर करूंगी कुछ ऐसे काम जो हमें Spring पीरियड में कर लेनी चाहिए। पहले नंबर पे है pruning. जितने भी ओवर ग्रोथ Succulent है उनकी हमें अब pruning करनी चाहिए, क्योंकि pruning के बाद ही इनमें न्यू ग्रोथ आएंगी। तो मेरे पास और एक प्लांट है, ये है ग्रेप्टोपेटालम मैंडोजाई, और इसकी ग्रोथ देखिए काफ़ी अच्छी हुई है, बट ये थोड़ा लेगी हो गया है लाइट की कमी के कारण। और जो ये स्टेम है इसमें इस तरीके का न्यू ग्रोथ आएंगी pruning के बाद। तो pruning करने से पहले मैं आपको इसकी स्टेम दिखा दूं। इसमें पतली पतली जो है रूट निकली हुई है, निकलती रहती हैं। तो यहाँ पे पतली पतली रूट है, शायद कैमरा आपको अच्छे से नहीं दिखा पा रहे होंगे, तो Cutting के बाद मैं आपको दिखाऊंगी। बट याद रखिएगा जब भी आप pruning करें उससे एक दिन पहले आपको वाटरिंग करनी है, और pruning के तुरंत बाद बिल्कुल भी वाटरिंग ना करें, और तीन से चार दिन बाद ही आप इनमें वाटरिंग कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे है रिपोर्टिंग। पुराने जो Succulent होते हैं उन्हें हमें इस टाइम पे रिपोर्ट कर देना चाहिए, क्योंकि ये टाइम रिपोर्टिंग के लिए काफ़ी अच्छी होती है। ये जो Succulent आप देख रहे हैं ट्रेडिस्केंसिया नोनक, इसकी जो है रूट ड्रेनेज होल से बाहर निकल आ रही हैं और पतली पतली बहुत सारी रूटें हो चुकी हैं, रूट बॉन्ड भी हो सकता है। तो आज मैं इसकी रिपोर्टिंग करूँगी। ऐसे और एक प्लांट है मेरे पास, ये है टाइगर टूथ, और ये जो है Summer डॉर्मेंट Succulent है, तो बहुत जल्द ये डॉर्मेंसी में जाने वाली है, तो उससे पहले मैं इसको रिपोर्ट कर दूंगी। अभी तक रिपोर्ट ना करने का कारण ये था कि इसके नीचे वाली जो लीफ है, पत्तियां हैं, ये काफ़ी फ्लफी और काफ़ी गुद्देदार है, बट आप देखिए ऊपर में जो है काफ़ी ड्राई सूखी हुई लग रही थी, तो इसलिए मैंने इसको रिपोर्ट नहीं की थी, बट अब मैं इसको रिपोर्ट कर दूंगी। तो Spring रिपोर्टिंग के लिए काफ़ी अच्छी होती है और आप भी जल्दी से अपने पुराने Succulent को रिपोर्ट कर दीजिए। थर्ड नंबर पे है Cutting, और ये है इचेवेरिया प्रोलिफिका, और आप देख सकते हैं इनके लीफ में गैप काफ़ी ज़्यादा है, स्टेम थोड़ी लेगी हो गई है, तो विंटर में लाइट की कमी के कारण ये प्रॉब्लम होता है। तो ये टाइम सही है इनकी Cutting करने के लिए। और विंटर डॉर्मेंट होते हैं, Summer में इनकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है। ये एक दूसरा प्लांट है, इसकी मैंने Cutting कुछ टाइम पहले लगाई थी। इसकी मदर प्लांट को मैं आपको दिखाऊंगी। ये है इसकी मदर प्लांट, और इसमें दो स्टेम थी, यहाँ से मैंने कट की थी और एक जो है टॉप का पोर्शन यहाँ से कट की थी और छोटी सी स्टेम भी कट की थी। बट अभी देखिए दूसरे वाले का जो है स्टेम ख़राब होने लगा है, काफ़ी सारे पप्स निकल आए हैं और इसकी पप की साइज़ भी काफ़ी डिसेंट है, काफ़ी अच्छी तरीके से ये ग्रो हो रहा है। तो Cutting लगाने के यही फ़ायदे होते हैं, आपको बहुत सारे जो है प्लांट बन जाते हैं।
नेक्स्ट ये है इचेवेरिया एलिगेंस और इसे भी मैंने Cutting से ही ग्रो किए हैं और देखिए काफ़ी अच्छी तरीके से ये ग्रो हो रहे हैं। विंटर के कुछ टाइम पहले मैंने इसकी Cutting से लगाई थी, ये था इसका मदर प्लांट। टॉप का पोर्शन मैंने कट करके लगाई थी, ये वाली है और स्टेम जो है काफ़ी लंबी थी तो उसे भी कट करके लगाई थी। मुझे उतना आइडिया नहीं था बट फिर भी देखिए ये कितनी अच्छी तरीके से ग्रो हो गई हैं। और एक पब इसमें थी बट मेरे हाथों से वो टूट गई हैं, तो अभी बस एक ही पब बची हुई हैं। और पिछले साल जो मैंने Cutting लगाई थी वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। बट देखिए स्टेम से भी ये काफ़ी इजीली ग्रो हो जाते हैं, काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रो हुए हैं। और बगल में जो है लीफ प्रोपोगेशन भी आपको दिख रही होंगी। तो ये स्टेम Cutting के फ़ायदे होते हैं, आपको बहुत सारे जो है न्यू प्लांट आपको मिल जाएंगी। जो मैंने पिछले साल Cutting लगाई थी ना, उससे उसमें जो है एक स्टेम में दो पब निकले थे। तो ये पहला वाला पब है, देखिए कितनी अच्छी तरीके से ग्रो हुई है, काफ़ी अच्छे साइज़ की है। स्टेम थोड़ी पतली है क्योंकि ये स्टेम Cutting के बाद जो दो जो स्टेम न्यू निकली थी उसी का ही है। तो ये भी देखिए ये दूसरी वाली है, इसकी भी ग्रोथ काफ़ी अच्छी हुई है। तो ये दो प्लांट जो है मेरे पिछले साल का है और इस साल जो नई मैंने लगाई थी वो मैंने आपको आगे दिखा दी थी। और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं जो है प्लांट को ना बचाने के लिए काफ़ी कोशिश करती हूँ। ये है गोलम और इसकी जो है प्लांट ख़राब हो गई थी, थोड़ी सी ही बची थी तो मैंने इसको यहाँ पे लगा दी थी। अभी जो है इसकी लीफ भी लगाई हुई हूँ तो इसमें ग्रोथ आ गई है, रूट भी निकल रही हैं। तो कोशिश करते रहिए आप ज़रूर। फोर्थ नंबर पे है लीफ प्रोपोगेशन और प्रोलिफिका के कुछ लीफ जो है वो विंटर में टूट गए थे मेरे हाथों से, तो मुझे लगा ये उतना ग्रो नहीं हो पाएगा क्योंकि डोरमेंसी में थे। तो उस टाइम पे ना मैंने एक डोरी में जो है इसके लीफ को ना गूँथ ली थी और इसको ऐसे ही झुला के कहीं पे रख दी थी। और जब धीरे धीरे उनमें पफ जो है जनरेट होने लगे, बनने लगे, तब मैंने इसको निकाल के इस तरह के पॉट में लगाई हूँ। तभी आपको लीफ में थोड़ी सी होल भी आपको दिख रही होंगी। तो उसी तरीके से मैंने इसको ऐसे रख दी थी, बस हो गया। वैसे ही ये इस पॉट में जो प्लांट है वो है घोस्ट प्लांट जिसकी मैंने Cutting आपको दिखाई थी। तो Cutting के टाइम पे ही उसकी कुछ लीफ टूट गई थी और मैंने इसको ऐसे ही रख दी थी। और देखिए अभी इसमें कितनी अच्छी ग्रोथ हुई है, नए पप्स की भी ग्रोथ आप देखिए काफ़ी अच्छी हुई है। तो अभी तक मैंने इसमें वाटरिंग नहीं की हूँ। एक मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ, देखिए कितनी अच्छी जो है इसमें रूट हुई है और पप्स की ग्रोथ भी देखिए काफ़ी अच्छी हुई है और मदर लीफ से इन्होंने सारा न्यूट्रिएंट जो है वो ले चुका है, तभी इसकी पफ की साइज़ काफ़ी अच्छी हुई है। तो ये फ़ायदे होते हैं लीफ प्रोपोगेशन के, चाहे जिस भी पीरियड में हो, डोरमेंसी में हो या ग्रोथ ग्रोथ की पीरियड में हो, आप लीफ प्रोपोगेशन करते रहिए और आपको नए प्लांट जो है वो मिलते रहेंगे।
पाँचवें नंबर पे है रिपोर्टिंग। एक्चुअल में ये रिपोर्टिंग नहीं, ये पॉटिंग है, क्योंकि जो Cutting है उन्हें हमें सॉइल में लगाना है। तो सॉइल के बारे में भी मैं आपको बताऊंगी। उसकी पहले जो मैंने Cutting करके रखी हुई थी किसी पॉट में, उसमें काफ़ी अच्छी रूट आई है। ये तो ये टाइम सही है इनको एक अच्छे सॉइल मीडिया में लगाने की। तो सॉइल के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ गार्डन सॉइल 50% और रिवर सैंड 50%, दोनों 50% इक्वली लेना है। उसके बाद आप इनमें राइस हस्क और वुड चारकोल को भी इक्वल क्वांटिटी में लेके ऐड करना है, क्योंकि इसमें जो है ड्रेनेज जो है काफ़ी अच्छी होंगी और ये सॉइल जो है थोड़ा चंकी टाइप का होगा, जिसमें ओवर वाटरिंग का डर नहीं रहेगा और बिल्कुल भी आपके प्लांट जो है स्टिकी टाइप का एक सॉइल होता है वैसा नहीं होगा। तो मैं हमेशा Cutting और जो भी pruning के टाइम पे जो भी प्लांट मिलते हैं या Leaf propagation के टाइम पे जो अच्छा प्लांट या पप्स बनते हैं उनको मैं इसी सॉइल में लगाती हूँ। तो ये सॉइल आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। तो देखिए इस तरीके से मैंने ये Cutting वाली सबको लगा दी हूँ और अब जो है बारी आती है Leaf propagation की। तो Leaf propagation में जिनकी मदर लीफ की कंडीशन काफ़ी अच्छी थी तो मैं उसे एज़ it is ही ऐसे लगा दे रही हूँ ताकि इसमें और न्यूट्रिएंट इनको मिलती रहे और साथ ही सोइल से भी न्यूट्रिएंट इनको मिले। और जिसकी लीफ अच्छी नहीं थी मैंने उसे हटा दी हूँ क्योंकि वो थोड़ा वाटरी हो गए थे, थोड़ा येलोइज होने लगी थी मदर लीफ, इसलिए मैंने हटा दी थी। और जो लीफ जो है वो ड्राई हो चुकी है इनको निकाल दे। इनको निकालना काफ़ी अच्छा है, हल्के से ट्विस्ट कीजिए, देखिए इस तरीके से निकल आएंगी। और जब भी आप Leaf propagation के जो पप्स लगाएंगे तो उनमें पहले आप सोइल में होल कर लीजिए, उसके बाद ही आप उन्हें लगाएं। इस तरीके से देखिए सारे लग चुके हैं। तो ये काम भी आप इसी टाइम पे, ये जो पांच काम मैंने आप लोग के साथ शेयर की हूँ इसे Spring ख़त्म होने से पहले कर लीजिएगा। और जो भी Cutting लगाए हैं इनको आप वाटरिंग बिल्कुल भी अभी मत कीजिएगा। पाँच से छः दिन या उससे ज़्यादा टाइम तक भी आप इनमें वाटरिंग ना करें। दस पंद्रह दिन बाद ही आप इनमें थोड़ी थोड़ी सी वाटरिंग स्टार्ट कर सकते हैं। और जितने भी रूट जो है अभी नहीं बने हैं उन्हें आप ऐसे ही रख दीजिए और थोड़ा रूट आने दीजिए, उसके बाद आप इनको भी रिपोर्ट कर लीजिएगा। तो ये थी छोटी सी जानकारी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, share कीजिए। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाने से पहले सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर लीजिएगा। आगे मैं आप लोग के साथ ऐसे और वीडियो शेयर करूंगी। तो यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।